Moosewala murder case में बड़ा खुलासा। भटिंडा के पेट्रोल पंप के CCTV से खुला राज, Police को मिला बड़ा क्लू। फॉर्च्यूनर वालों ने सप्लाई किए थे हथियार। इक्कीस साल का कबड्डी खिलाड़ी अरेस्ट। क्या गैंगस्टर लॉरेंस के करीबी को सप्लाई किए थे हथियार? तो Sidhu Moosewala हत्याकांड में नया खुलासा हुआ है। खुलासा ये कि एक नामी कबड्डी खिलाड़ी ने पहुंचाए थे वारदात के लिए हथियार। पंजाबी सिंगर शुभदीप सिंह सिद्धू उर्फ Sidhu Moosewala की उनतीस मई को हत्या कर दी गई थी। तब से यही सवाल खड़ा हुआ कि Moosewala की हत्या किसने और क्यों की? क्यों आखिरकार Moosewala को मानसा के गांव मूसा के पास मौत के घाट उतारा गया? क्यों आखिरकार Moosewala की गाड़ी पर बदमाशों ने करीब तीस राउंड फायरिंग की? इस हत्याकांड के पीछे गैंगस्टर lawrence bishnoi और कनाडा में बैठा उसका साथी गोल्डी बरार का हाथ था या फिर नहीं? अब धीरे धीरे इन तमाम सवालों के जवाब मिलने लगे हैं, क्योंकि Moosewala को मौत की नींद सुलाने वाले अब Police के हत्थे चढ़ने लगे हैं। अब कबड्डी खिलाड़ी के नाम के किस्से भी सामने आ रहे हैं। कहां से हुई कबड्डी खिलाड़ी की एंट्री, वो आगे आपको बताएंगे, मगर उससे पहले ये जान लीजिए कि शुक्रवार को लुधियाना Police की टीम ने एक टीम भटिंडा में डबवाली बॉर्डर के साथ सटे एक पेट्रोल पंप पर जांच करने पहुंची। Police टीम ने पेट्रोल पंप की CCTV फुटेज को कब्जे में लेकर जांच आगे बढ़ाई है। लुधियाना Police एक फॉर्च्यूनर गाड़ी की तलाश में है जो पेट्रोल पंप पर रात के समय डीजल भरवाती हुई नजर आई थी। जिस फॉर्च्यूनर की लुधियाना Police तलाश कर रही है, उसमें सवार चार लोग उन्नीस मई को डीजल भरवाने के लिए रात के समय डबवाली बॉर्डर के साथ सटे पेट्रोल पंप पर पहुंचे थे। Police को शक है कि गाड़ी में जो लोग सवार थे उन्होंने ही Moosewala की हत्या करने वाले अपराधियों को हथियार मुहैया कराए थे। दरअसल Police जांच कर रही थी वारदात के लिए हथियार कहां से आए। गैंगस्टर लॉरेंस के नजदीकी साथी बलदेव चौधरी को हथियार सप्लाई करने वाले एक आरोपी को कमिश्नरेट Police ने गिरफ्तार कर लिया, जिसके बाद उसके कब्जे से Police ने हथियार बरामद किए और उसके साथी अंकित शर्मा को भी Police ने गिरफ्तार कर लिया। और फिर पूछताछ के दौरान पता चला कि आरोपी गैंगस्टर lawrence bishnoi का नजदीकी साथी है और उसके साथ ही पढ़ाई की थी। इसके बाद Police मामले की जांच में जुट गई कि आरोपी के पास हथियार कहां से आए। जांच के दौरान पता चला कि आरोपी बलदेव चौधरी को हथियार पटियाला के रहने वाले जसकरण ने सप्लाई किए थे और ये जसकरण कोई और नहीं बल्कि एक कबड्डी खिलाड़ी है।
कौन है जसकरण उर्फ करण? इक्कीस साल के कबड्डी प्लेयर जसकरण उर्फ करण है। आरोप है कि जसकरण ने गैंगस्टर lawrence bishnoi के बेहद करीबी बलदेव चौधरी को मार्च में हथियार सप्लाई किए थे। दरअसल पुलिस अब यह पता लगाने में जुटी है कि जो हथियार जसकरण ने बिश्नोई गैंग के शूटर को दिए थे, कहीं उनका इस्तेमाल पंजाबी सिंगर Sidhu Moosewala की हत्या में तो नहीं किया गया था, क्योंकि पूछताछ में जसकरण के खुलासे की बात भी सामने आ रही है। पूछताछ में जसकरण का खुलासा। जसकरण ने पूछताछ में पुलिस को बताया कि वो गोल्डी बरार के चचेरे भाई और पूर्व छात्र नेता गुरलाल बरार का दोस्त था। वो गुरलाल के जरिए ही गोल्डी बरार के संपर्क में आया था। दोस्त गुरलाल की हत्या के बाद गोल्डी बरार एक कॉलिंग ऐप के जरिए उससे संपर्क में था। और माना जाता है कि पंजाबी सिंगर Sidhu Moosewala हत्याकांड का आरोपी गोल्डी बरार कनाडा में बैठा है, यानी कि एक खिलाड़ी जुर्म की दुनिया का खिलाड़ी बन गया। साफ है कि आने वाले दिनों में कई और राज पुलिस खोल सकती है, मगर इतना साफ है कि Moosewala की मौत के पीछे ना सिर्फ लॉरेंस का हाथ है, बल्कि दिमाग गोल्डी बरार का भी है। Bureau report, news world India.